हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आप सुबह सब नाश्ता तो करते ही होंगे। कोई दूध पीता होगा तो कोई पोहा खाता होगा और रोटी तो सबने खाई ही होगी। तो चलो आज मैं सुनाने जा रही हूँ एक रोचक सी कहानी फूली रोटी की। जमाल की माँ रसोई में खाना बना रही थी। जमाल माँ को देख रहा था। जमाल का मित्र जय बर्तनों से खेल रहा था। जमाल की माँ रोटी बना रही थी। जमाल भी रोटी बनाना चाहता था। उसने माँ से aata मांगा। माँ ने छोटी सी लोई जमाल को दे दी। जमाल रोटी बेलने लगा। उसने रोटी पर सूखा aata डाला, पर जमाल की रोटी गोल नहीं बन रही थी। जय ने जमाल को कटोरी दी। जमाल ने कटोरी रोटी पर रखकर घुमा दी। रोटी गोल बन गई। माँ ने जमाल की रोटी सेक दी। जमाल की रोटी खूब फूली। जय और जमाल ने खुशी से रोटी खाई। हाँ, थी ना एक मजेदार कहानी, और सबने बहुत मजे से सुनी भी। तो चलो इसके बारे में कुछ बातें करते हैं। जमाल ने aate ki loi मांगने के बाद क्या-क्या किया, याद है ना आपको? जमाल ने रोटी बेली, रोटी पर सूखा aata लगाया और कटोरी रखकर रोटी को गोल बनाया। जमाल ने तो अपनी रोटी गोल बना ली, लेकिन कभी आपको अपनी रोटी गोल बनानी होगी तो आप कैसे बनाएंगे? सोचे जरा और फिर बताइएगा जरूर। अब रोटी की इतनी बातें कर रहे हैं तो मुझे फूली फूली एक और बहुत स्वादिष्ट सी चीज याद आ रही है। आपको भी याद आ रही है ना? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं फूली फूली पूरी की। तो जैसी मजेदार कहानी आज मैंने सुनाई है फूली हुई रोटी की, वैसी ही कोई मजेदार सी कहानी आप सोच के रखना फूली हुई पूरी की, और फिर अपने दोस्तों को सुनाना। मुझे भी सुनाओगे ना तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा। तो चलो ऐसी ही मजेदार सी एक गोल गोल कविता भी सुनते हैं। शुरू करें। रोटी अगर गोल ना बने और बन जाए कहीं का नक्शा, नक्शे को फिर कैसे तपाऊं, नक्शे को फिर कैसे पकाऊं।
तो फिर इसका क्या करूं? गोला बना लूं पृथ्वी जैसी, या उस देश को डाक से भेजूं, बन गया है जहां का नक्शा। चलो तो कुछ और बातें करते हैं इस कहानी के बारे में। बताइए तो जरा, Roti कैसी बनी? गोल। जय ने जमाल को क्या दिया? कटोरी। माँ ने जमाल को क्या दिया? लोई। Roti किसने सेकी? माँ ने। अब चलो थोड़ा सा शब्दों पे भी ध्यान देते हैं। तो अब आप मुझे बताएंगे, Roti शब्द सुनकर ऐसे ही और कितने शब्द आ रहे हैं आपको? Roti, छोटी, मोटी, थे ना ये शब्द Roti से मिलते जुलते। इसी तरह दूसरा शब्द है हमारा फूली। फूली से मिलता हुआ शब्द, हम्म, सोचो जरा। फूली, मूली और जूली। जी हाँ, ये हैं मिलते जुलते शब्द। अब हमने एक जैसे शब्द तो बना लिए, चलो अब इन शब्दों को वाक्य में बनाते हैं। तो पहला शब्द हमने क्या बनाया था, याद है ना? Roti का छोटी। तो छोटी से एक वाक्य बनाया जाए। मेरी एक छोटी बहन है। तो चलो अब मैं आपके लिए कुछ और भी अच्छा मज़ेदार लेकर आई हूँ। तो करते हैं मिले जुले शब्दों का अभ्यास। अब मैं आपको जो शब्द बताऊंगी, आपको ध्यान से सुनना है और देखना है कौन से ऐसे शब्द हैं जो एक जैसी ध्वनि से शुरू हो रहे हैं। जैसे पहली लाइन, जय, जमाल, जीत। ये सारे शब्द किससे शुरू हो रहे हैं? ज शब्द से। लेकिन पहली लाइन में एक और शब्द है बुलबुल, तो क्या हम इसको लेंगे? नहीं लेंगे, क्योंकि ये बिल्कुल भी ज शब्द से शुरू नहीं हो रहा है। अब हम दूसरी लाइन की तरफ चलते हैं। दूसरी लाइन में शब्द आप देखिए और सुनिए ध्वनि को ध्यान से। शरबत, शीला, वीर, शेर। तो इसमें हम किस पे गोला नहीं लगाएंगे?
हम्म, बिल्कुल सही, हम वीर पे गोला नहीं लगाएंगे क्योंकि वीर श से शुरू नहीं हो रहा है। हम सारा ध्यान किस पर लगा रहे हैं? जो शब्द एक जैसी ध्वनि से शुरू हो रहे हैं। प्यारे बच्चों, अभी हमने देखा था एक जैसी ध्वनि वाले शब्दों को। अब कुछ अलग करते हैं। अब हम ध्यान देंगे ऐसी ध्वनि पर जो अलग हैं और अंत में आ रही हैं शब्द के। जैसे मैं आपको बताती हूँ, पहली लाइन देखेंगे हम, ध्यान से सुनेंगे। Roti, छोटी, चोटी और आखिर में एक शब्द है गोल। तो इन सब में अलग ध्वनि किसकी है? हम्म, बिल्कुल सही पहचाना, गोल, क्योंकि बाकी तीन शब्दों में आखिर में ध्वनि आ रही है ई की, लेकिन गोल में ध्वनि आ रही है ल की। प्यारे बच्चों, आपको याद तो होगा ही ना इस कहानी में हम किस किस से मिले थे? जय और जमाल से। जरा ध्यान दीजिए, जय और जमाल किस अक्षर से शुरू हो रहे हैं? ज से। तो आइए कुछ ऐसे ही नामों के बारे में जानते हैं जो ज अक्षर से शुरू होते हैं। तो याद आए कुछ नाम? हम्म, जया, विजय, अजय, ये कुछ ऐसे नाम हैं जिनमें ज अक्षर आ रहा है। अरे अच्छा तो लग रहा है ना आपको ध्वनियों के साथ खेलने में। अब कुछ मजेदार सा करते हैं, ध्वनियों को जल्दी जल्दी बोलते हैं, फिर देखते हैं कैसा लगता है, कुछ झटपट सा। तो मेरे साथ बोलेंगे ना सब? kaccha papad पक्का पापड़, kaccha papad पक्का पापड़, kaccha papad पक्का पापड़, kaccha papad. अरे देखो मैं भी अटक गई, है ना ये मजेदार? कोशिश करिएगा तो जरूर कर पाएंगे अच्छे से। दूसरा झटपट है, भालू को आलू भाया, भाया आलू भालू को। अरे ये तो पहली बार में ही गड़बड़ हो गया। भालू को आलू भाया, भाया भालू को आलू। हाँ जी, तो ये था तो बहुत ही मजेदार खेल है ना। झटपट हमने शब्दों को आगे पीछे किया। अब हम शब्दों से चलते हैं चित्रों की ओर। अब आप देखेंगे कुछ चित्र और उनमें हम पहचानने की कोशिश करेंगे झ, ख, ड और उ। तो इन सब अक्षरों को आपने अब लिखने का भी प्रयास करना है और जहां-जहां ये ध्वनि आई है उसको आप पेंसिल से अच्छे से निशान लगाएंगे।
बच्चों, अभी तक तो हम चित्रों में अक्षरों को ढूंढ रहे थे, लेकिन अब थोड़ा सा और मजेदार हो रहा है। अब आपको अक्षरों में से ही अक्षर को ढूंढना है। तो पहला अक्षर जो अब ढूंढेंगे हम वो है प। तो पहली लाइन में दिखाई दे रहा है प कहीं? जी हाँ, प ये रहा। और दूसरी लाइन में हम्म, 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 प। अरे इतने सारे खेल खेल कर मैं तो गई हूँ थक और मुझे बहुत भूख भी लगी है। आज मेरा कुछ बहुत चटपटा सा खाने का मन हो रहा है, तो मैं सोच रही हूँ आज मैं अपने लिए मुरमुरे बनाऊं। मुरमुरे खाए होंगे ना आप सबने? अरे उसे Bhelpuri भी तो कहते हैं। चलो, लेकिन मुरमुरे बनाने के लिए तो कुछ सामान भी चाहिए होगा। तो एक बार याद कर लेती हूँ मुझे क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहले मुरमुरे बनाने के लिए मुझे चाहिएंगे मुरमुरे, सेव जो छोटी-छोटी नमकीन होती है, कुछ प्याज, एक टमाटर, मूंगफली और स्वाद के लिए नमक। लेकिन इन सबको बनाने के लिए सबसे पहले तो मेरे को अपने हाथ धोने पड़ेंगे। अब मैं हाथ धोकर लूंगी एक बड़ी सी कटोरी। उस कटोरी में डालूंगी ढेर सारे मुरमुरे। मुरमुरे के बाद बारी आएगी सेव की। फिर मैं उसमें मिला लूंगी अपने बारीक कटे हुए प्याज और टमाटर। इनको घुमाऊंगी और फिर मिलाऊंगी कुछ भुनी हुई मूंगफली। मूंगफली का स्वाद बहुत अच्छा आता है उसमें। और आखिर में डालूंगी स्वाद अनुसार नमक और मेरे चटपटे मुरमुरे तैयार हो जाएंगे। अरे एक बात तो मैं आपसे कहना भूल गई थी। जब आप आज ये मुरमुरे बनाने जाएंगे तो आप रसोई को ध्यान से देखेंगे और देखेंगे कि आपकी रसोई में आपकी माँ ने क्या-क्या रखा हुआ है, कौन-कौन सी सब्जियां हैं। जैसे आप पाएंगे लहसुन, बैंगन, कद्दू, टमाटर और कुछ अलग-अलग तरह के बर्तन भी आपको दिखेंगे। तो आप बड़े ध्यान से देखिएगा। करछी, कढ़ाई, कटोरी, किस-किस प्रकार के बर्तन आपकी रसोई में हैं। तो बच्चों, आप अपनी रसोई को आज ध्यान से देखिएगा। और अब मैं भी चलती हूँ, फिर मिलेंगे आप और मैं और कुछ नया सीखेंगे।